प्यारे बच्चों, कक्षा दस गणित के इस पीरियड में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज हम आपको Exercise नंबर छह पॉइंट तीन के कुछ प्रश्न कराएंगे। इसमें पहला प्रश्न है कि निम्न युग्मों में समरूप युग्म छांटिए। इनमें समरूप त्रिभुजों की सत्यता जांचनी है कि कौन सा समरूप है और कौन सा नहीं है। हमारे अलग अलग इसके नियम हैं जांचने के, उसको हम बताएंगे। देखिए पहला सवाल हम देखते हैं, पहले का फर्स्ट पार्ट है। इसमें यहाँ पे हमें सब कोण दिए हुए हैं, कोणों को तो इसमें ट्रिपल ए वाली जो कंडीशन है वो लगेगी। अगर तीनों कोण संगत कोणों के बराबर हैं तो समरूप हो जाएगा, अन्यथा नहीं होगा। देखिए अब चेक करते हैं हम। देखिए कोण, चूंकि कोण ए बराबर कोण पी बराबर साठ अंश। अच्छा अब देखिए बी में कोण बी बराबर कोण क्यू बराबर अस्सी अंश और कोण सी बराबर कोण आर बराबर चालीस अंश। तो सब कोण बराबर आ गए। संगत कोण क्या लिखेंगे आते, त्रिभुज ए बी सी समरूप त्रिभुज पी क्यू आर, ये समरूप त्रिभुज है। अब देखिए सवाल नंबर सेकंड में देखिए, इसमें यहाँ भुजाएं दी हुई हैं, तो ये कौन सी कंडीशन है, यहाँ पे triple A A A A angle वाला कोण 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 संबंध यहाँ पर। अब यहाँ पर देखिए इस वाले सेकंड में इसमें भुजाएं दी हुई हैं, तो साइड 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 वाला देखेंगे, तीनों भुजाएं दी हुई हैं इसके अंदर। तो देखिए पहले हम देखते हैं ए बी बटा ए बी भुजा ये वाली है, ए बी बटा क्यू आर। देखिए ए बी कितना है दो और क्यू आर कितना है चार, कितना आगे कट के एक बटा दो। अब देखिए दूसरी देख लीजिए, बी सी बटा पी आर, बी सी कितना है इसमें दो दशमलव पाँच और ये पाँच है, ये भी कट गया इसमें एक बटा दो। तीसरा देख लें, ए सी बटा पी क्यू, ए सी बटा पी क्यू, ए सी कितना है इसमें तीन और पी क्यू कितना है आपका छः, तीन कम तीन, तीन दूनी छः, कितना आ गया एक बटा दो। तो स्पष्ट है, लिख देंगे अतः स्पष्ट है कि ए बी बटा क्यू आर बराबर बी सी बटा पी आर बराबर ए सी बटा पी क्यू। अतः त्रिभुज ए बी सी समरूप त्रिभुज पी क्यू आर। क्या है ये? एस एस संबंध, ये वाला, इसमें साइड साइड संबंध है ये, तो इसलिए ये समरूप हो गया। अब थर्ड सवाल देखते हैं। देखिए इसमें भी साइड दी हुई है, तो साइड में पहले हम कोई सी भी साइड ले लें। देखिए एम पी बटा डी ई, एम पी कितनी दो, डी चार है, कितना हो गया एक बटा दो। अब ऐसी दूसरा देख लें, दूसरी देख लें L P L, P L बटे डी एफ, पी एल कितना है तीन और डी एफ कितना है छः, कितना आ गया एक बटा दो, ये भी आ गया। इसके बाद अब देखेंगे हम एल एम, एल एम बटे ई एफ, एल एम कितना दो पॉइंट सात बटे पाँच, ये नहीं कट रहा तो सत्ताईस बटे पचास हो गया। चूँकि एम पी बटा डी बराबर पी एल बटे D F is not equal to L M बटे ई एफ, अतः त्रिभुज समरूप नहीं है। दोनों लिख दें, अतः दोनों त्रिभुज समरूप नहीं है, ऐसे लिख दें, अतः L M P, L M P तथा त्रिभुज D E F D E F समरूप नहीं है। ठीक है, ये आ गया इसका। अब हमारा जो आता है चौथा सवाल देखिए, इसमें एक कोण दिया हुआ है, तो अब जो कोण है उसको देख लेंगे तो बराबर है, लेकिन उसकी भुजाओं वाले अनुपात और चेक कर लेंगे तो अगर वो बराबर है तो समरूप है ना तो नहीं होगा। देखिए कोण एम बराबर कोण क्यू सही है, बराबर सत्तर अंश, ये तो सही है। अब कोण एम जो भुजा बना रही है एम एन, तो यहाँ लिखेंगे एम एन बटे इसका क्या लिखेंगे पी क्यू कर दें, पी क्यू एम एन ये पाँच है, ये पाँच दो दस, एम एन बटे पी क्यू बराबर कितना हो जाएगा देखिए, एम एन कितना है दो दशमलव पाँच, पी क्यू कितना पाँच, एक बटा दो। अब देखिए दूसरा वाला देख लीजिए, इसके बाद है एल एम, एल एम बटे क्यू आर, एल एम कितना है इसमें पाँच और क्यू आर कितना दस, कितना हो गया एक बटा दो हो गया। इसका मतलब कोण भी बराबर है अनुपात भी बराबर है, तो ये कैसा हो गया समरूप है। अतः त्रिभुज एम एन एल तथा पी क्यू आर, एम से ना Q R P, Q R P समरूप है। तो इस प्रकार से हम समरूप त्रिभुज निकाल सकते हैं। आज के पीरियड में बस इतना ही, कल कुछ और प्रश्नों के साथ उपस्थित होंगे। Thank you.